गर्मियों के दिन थे और मेरी दुकान रात देर तक खुली रहती थी, मगर मुझे अपनी तबीयत आज कुछ अजीब सी लगने लगी, इसलिए मैंने समय से पहले ही अपनी दुकान बंद कर दी। अपनी दुकान बंद करके 11 बजे करीब मैं लौटा तो घर का दरवाज़ा लॉक नहीं था। शायद मेरे बच्चे दरवाज़ा खुला छोड़ दिया था और यही देखकर मुझे गुस्सा आ गया कि मेरी पत्नी को दरवाजे का ध्यान तक नहीं है। शहर के हालात ठीक नहीं थे और ऐसे में दरवाजे को लेकर ऐसी लापरवाही हमें किसी मुश्किल में डाल सकती थी। रात काफ़ी हो चुका था और मेरे बच्चे इस समय तक सो जाते हैं, इसलिए मैं धीरे से घर के अंदर गया और दरवाज़ा लॉक करके दबे पांव चलता हुआ अपने कमरे तक आ गया। घर में पूरी तरह खामोशी छाई हुई थी, इसलिए मुझे लगा कि मेरी पत्नी भी ज़्यादा शायद सो चुकी होगी, लेकिन कमरे के अंदर मैंने कुछ देखा जिससे मेरा दिल दहल गया। हूँ तो मेरी रूह तक कांप जाती है। मेरे लिए सब कुछ बताना बहुत मुश्किल है जो उस रात, लेकिन मैं आप लोगों को ये कहानी सिर्फ इसलिए बताना चाहता हूँ ताकि आप में से कोई भी मेरी जैसी गलती ना करे। मेरी गुजारिश है कि कम उम्र और बिना शादीशुदा लोग मेरी इस कहानी से ना सुने, क्योंकि मेरा ये कहानी बताने का मकसद सिर्फ सिर्फ ये है कि कोई मेरी तरह धोखा ना खाए। मैं अपनी और दूसरों के बीच की लकीर को कभी ख़त्म नहीं किया और सबको अच्छे सम्मान के नज़रिए से स्वागत किया, और इसी बात ने मुझे इतना बड़ा नुकसान पड़ा है। मेरा सब कुछ खत्म हो गया था। मेरे घर में मेरी नाक के नीचे हर हद पार कर दी गई थी। मैंने अपनी पत्नी को अपने बिस्तर पर जिस हालत में देखा तो सोचकर ही मेरी रूह कांप जाती है। मेरा नाम विकास है। मेरी उम्र 40 साल के करीब थी। मेरी एक छोटी सी परचून की दुकान थी, लेकिन भगवान ने उस छोटी सी दुकान में इतनी बुलंदी दे रखी थी कि मैं सिर्फ 7 बजे दुकान खोलता था तो रात 11 बजे भी दुकान बंद करने के लिए मेरे लिए मुश्किल हो जाता था। काम के धुन में मैं अपने घर पर शायद पूरी तरह ध्यान नहीं दे पाया, लेकिन अंजाम मुझे बुरी तरह भुगतना पड़ा। आज मैं 20 साल पहले ही मेरा विवाह वंदना के साथ हुआ था। वो एक दुबली पतली खूबसूरत लड़की थी जो पहली नज़र में मुझे पसंद आ गई थी। वंदना की माँ खुद मेरे लिए वंदना का रिश्ता लेकर आई थी। वो मुझे मेरी दुकान के वजह से जानती थी। उनके कहने पर जब मैंने वंदना से मुलाकात की तो मैं खुद ही अपनी किस्मत से खुश होने लगा कि मुझे बैठे बिठाए खूबसूरत लड़की मिल गई। हम दोनों की शादी सिर्फ 4 लोगों के रहने से हो गई, क्योंकि वंदना मेरे जैसे एक गरीब घर के ख्वाब और ख्वाहिश बहुत बड़ी थी। बहुत छोटी सी छोटी बात पर आंसू बहाने लगती थी और चाहती थी कि उसकी हर चाहत मुँह से निकलती ही पूरी कर दे। और मुझे वंदना की खूबसूरत आंखों में ये आंसू देखना बहुत ही मुश्किल लगता था।
कई सालों से अकेले ज़िंदगी गुजर रहा था। मेरे लिए वंदना ही सब कुछ थी, इसलिए मैंने दिन रात मेहनत करके अपनी दुकान में इतना सारा समय लगाया कि मेरी दुकान पूरी तरह चल पड़ी। वंदना को उसके खर्चे के लिए 10,000 देने लगा और ये सोचकर दिल ही दिल में खुश होने लगा कि अब मेरी पत्नी को अपने सपनों की मारनी नहीं पड़ेगी। वंदना इस कदर खूबसूरत थी कि मेरे दोस्त भी उसे देखते ही मेरी किस्मत की तारीफ किए बिना नहीं रहते थे। यही बात है, मुझे उसकी तरफ कर देती थी। वंदना को घर में रहना ज़्यादा पसंद नहीं था। वो शुरू से ही लेके वो किसी न किसी घर के तो कभी किसी घर के घूमती फिरती रहती थी। मैंने भी कहा, क्योंकि हमारे घर में सास बहू का झगड़ों का कोई ख्वाब ही नहीं था, क्योंकि मेरी माँ की बहुत पहले ही मृत्यु हो चुकी थी। घर में हम दोनों ही के अलावा मेरे सौतेले पापा मौजूद थे। पापा ज़्यादातर समय अपने कमरे में रहते थे। हमारी शादी के 8 महीनों में भी को लेकर कोई शिकायत नहीं की, इसलिए मैं भी पूरी तरह बेफिक्र हो गया कि पापा की वजह से हमारी शादीशुदा ज़िंदगी में कोई दिक्कत नहीं होगी। वंदना का बड़ा भाई राहुल शादी के कुछ साल बाद ही अक्सर हमारे घर में आने जाने लगा था। वंदना के साथ घंटों घंटों बैठा रहता था। मुझे राहुल के आने पर कोई ऐतराज़ नहीं था। वंदना का भाई है और इससे मिलने के लिए आ सकता था, लेकिन उस समय मुझे उसकी बात बहुत अजीब लगी जब वह दोपहर के समय भी अपना काम धंधा छोड़कर हमारे घर के चक्कर काटने लगा था। दिन में मैंने वंदना से पूछा कि राहुल रोज हमारे घर क्यों चला आता है। मेरी बात सुनकर वंदना की आंखों में मोटे मोटे आंसू आ गए और वो रोते हुए कहने लगी, क्या आपको हमारे भाई से आने पर यहाँ कोई ऐतराज है? वंदना की आंखों में आंसू देखकर मैं तुरंत ही पिघल गया और मैंने बात बदलते हुए नरमी से कहा कि मैं ऐसा कुछ पूछ रहा था। राहुल हमारे घर आता है तो सीधा हमारे बेडरूम में चला जाता है और हमारे बिस्तर पर ही लेट जाता है। वंदना की वजह से मैं चुप हो गया, वरना मुझे राहुल का आना और हमारे बिस्तर पर लेटना बिल्कुल भी। फिर भी वंदना मुझे गुस्सा पसंद नहीं करती थी। वंदना उसके आगे बिना दुपट्टे की रहती थी और यह बात मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। भाई बहन के बीच भी शर्म नाम की कोई चीज़ तो होती है। समय बहुत तेज़ी से गुजर रहा था और वंदना की बढ़ती हुई चाहत को पूरा करने के लिए मुझे दुकान में बहुत ज़्यादा समय देना पड़ता था। मेरी यही कोशिश थी कि मैं जल्द से जल्द अपना कारोबार इतना बढ़ा लूँ कि फिर कभी वंदना को किसी चीज़ की लिए तरसना ना पड़े।
पहले दोपहर के खाने के लिए मैं गाता था, लेकिन जब से वंदना प्रेग्नेंट हुई तो मैंने उसे कहा दिया कि तुम परेशान ना हुआ करो, मैं दोपहर का खाना बाहर से ही खा लिया करूँगा, क्योंकि मैं जिस समय खाना खाने के लिए घर जाता तो उस समय वंदना सो रही होती थी और उसे मेरे लिए उठना पड़ता था। मैं अपनी नाजुक पत्नी को तकलीफ न पहुंचाना चाहता था और अब तो वो मेरे बच्चों की माँ बनने वाली थी। भगवान ने हमें एक बहुत खूबसूरत बेटी दिया था।
और बेटी के आने पर मुझे ऐसा लग रहा था जैसे हमारी ज़िंदगी पूरी हो गई। लेकिन बेटी पैदा करने के साथ ही वंदना का व्यवहार बहुत ज़्यादा बदल गया था। उस वक्त के बाद वंदना से जिसमें जो बदलाव आई थी उसे उससे नफरत हो गई थी, जो हर समय हमारी बेटी को यही कहकर कोसती रहती थी कि तेरे आने की वजह से मेरी खूबसूरती खत्म हो गई। शीशा के सामने घंटों घंटों खड़ी बेटी को बार बार उठाकर मेरे पापा के कमरे में छोड़ आती थी। राहुल का हमारे घर आना जाना अब तो पहले ही की तरह था। एक दिन मैं दुकान में दोपहर के समय किसी काम से घर आ गया तो वह देखकर मैं हैरान रह गई कि वो वंदना उसके पीछे बैठी उसका सिर दबा रही थी। मुझे अपनी पत्नी पे अपने भाई के साथ इस तरह होकर बैठना कुछ अजीब सा लग रहा था। वह पूरी तरह बेफिक्र थी और हमेशा की तरह उसने कपड़ा पहन रखा था और हमारी बेटी का कोई होश ही नहीं था। उसने पूछा कि विशाखा कहाँ है, तो वो राहुल परेशान कर रही थी उसे। मैं पापा के कमरे में हूँ, हर समय रोती रहती है और मुझे तो उसकी आवाज़ से नफरत होने लगी थी। मैंने गुस्से में वंदना की तरफ देखा और पापा के कमरे में जाकर विशाखा को गोद में उठा लिया। पापा पूरी तरह अखबार में डूबे हुए थे और उन्हें विशाखा से कोई लेना देना नहीं था। पापा वैसे भी मेरे सौतेले बाप थे और एक भी उससे ज़्यादा जुड़ा नहीं था। राहुल थोड़ी देर बाद चला गया। मैंने उससे बारे में वंदना से खूब झगड़ा किया। यह मेरा वंदना का पहला झगड़ा था जो हमारी शादी के 3 साल बाद हुआ था, क्योंकि अब मेरे सब का बांध खत्म हो चुका था। सबने बर्दाश्त कर रहा था, लेकिन विशाखा को ये वंदना की लापरवाही मुझसे बर्दाश्त नहीं हुई थी। मैंने वंदना की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए अपनी ज़िंदगी का हर एक एक दिन मेहनत करता रहा, लेकिन वंदना को इस बात का भी एहसास नहीं था। मैंने सोच लिया कि मैं कुछ नहीं दिन वंदना से बात नहीं करूँगा और उसे खुद इस बात का एहसास हो जाएगा कि वो गलत रास्ते पर चल रही है। लेकिन भगवान का कृपा ऐसा हुआ कि भगवान ने एक बार फिर वंदना की गोद पे बच्चे की खुशी डाल दी। दोबारा से बाप बनने की खबर सुनकर मैं सब कुछ भूल गया और वंदना का हाथ थाम कर मैंने उसे समझाया कि उसे अपने बच्चों को समय देने की ज़रूरत है। मेरी बात के जवाब में वंदना ने कुछ नहीं कहा और इस बच्चे को नुकसान करवाना चाहती थी, लेकिन मैंने उसे इस बात के लिए मना कर दिया। जितना वंदना प्रेग्नेंट रहती थी, राहुल हमारे घर कम आता था, लेकिन बच्चा पैदा होने के बाद वह दोबारा से चक्कर काटने लगा। वंदना के घर सिर्फ एक माँ थी और एक राहुल था। वंदना की माँ तो 2-4 बार से ज़्यादा हमारे घर नहीं आई थी, लेकिन हम अपने बेटे को न जाने क्यों हमेशा भेजती रहती थी। दूसरे बच्चों की डिलीवरी भी वंदना के व्यवहार में कोई बदलाव नहीं आया, तो वो अब भी खुद का ज़्यादा समय देती घर और बच्चों को पूरी तरह नज़रअंदाज कर दिया करती थी। हमारी शादी को 7 साल होने वाले थे और पिछले कुछ दिन से मोहल्ले वाले वंदना और राहुल के बारे में तरह तरह की बातें बताने लगे। मेरी दुकान पर खड़े हुए कुछ लोगों ने वंदना और राहुल को लेकर अजीब तरह की बातें की, तो जिसको बर्दाश्त करना मेरे लिए मुश्किल था। रात को मैं लौटकर घर आया तो मैंने वंदना को साफ साफ कह दिया कि राहुल को कह दो कि वो हमारे घर ना आया करे, लोग तुम्हारे और राहुल के बारे में बातें बताने लगे हैं और मैं एक शरीफ इंसान हूँ और हरगिज इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकता। मेरी बात पे सुनकर वंदना गुस्से में आ गई, कहने लगी तुम मुझसे मिलने के शरीफ हो, मेरे पास आने की बजाय उन लोगों का मुंह तोड़ देते। अगर राहुल इस घर में नहीं आ सकता तो मैं भी इस घर में नहीं रह सकती। अपने बच्चों को लेकर अभी और इसी समय मैं अपनी माँ के घर चली जाऊंगी। वंदना को बहुत बहुत अच्छी तरह से मालूम था कि मेरी जान मेरे बच्चों से बसती है और वो हमारी, हालांकि इसलिए उसने मुझसे दोनों को अपनी गोद में उठाया था और अपने घर जाने के लिए तैयार हो गई। लेकिन बच्चों की खातिर मैंने वंदना को रोक लिया, लेकिन वो अपनी बात से पक्की निकली। उसने राहुल को घर आने से मना नहीं किया और मैं सारा दुकान पर होता, लेकिन मेरे दिमाग में मेरा घर चलता रहता। मुझे समझ में नहीं आता था कि राहुल का कैसा भाई है, वो अपनी बहन को घर उजाड़ने के पीछे पड़ गया है। मैं 3 बच्चों का बाप बन चुका था। सब कुछ होने के बावजूद भी बेटे की ज़िंदगी कमी में थी, सुकून नहीं था। मैं वंदना के व्यवहार में तंग आकर सुबह घर से निकलता तो रात में घर में दाखिल होता। वंदना को मुझसे बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं थी। कहीं ना कहीं इस बात को जान चुका था कि वंदना राहुल के बीच ताल्लुक कुछ गलत ही है, लेकिन इस बात पे मैं कबूल नहीं करना था। मेरे लिए उतना ही मुश्किल था। मेरे पास ऐसा कोई सबूत भी नहीं था जिसके जरिए मैं इस बात को साबित करता और हमेशा के लिए वंदना को ज़िंदगी से निकाल देता। जैसा इंसान सब जानने के बावजूद कभी कभी अपने बच्चों के खातिर समझौता करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। हाल ही में मेरी 2 बेटियां बड़ी हो चुकी थी और बेटा छोटा था। मुझे अपने बच्चों की खातिर वंदना जैसी औरत के साथ समय गुजारना पड़ा, लेकिन यह रिश्ता निभाना उस समय मुश्किल हो गया था जब मेरी बेटियां को समझ में आ गई कि उन्हें लोगों की जबान का मतलब समझ आने लगा। मेरी बड़ी बेटी 14 साल की हो गई थी और हमारी शादी को भी 16 साल होने वाले थे। ये 16 साल मैंने बहुत परेशानी से काटे थे और अब तो ये सोचकर दूसरी परेशानी का शिकार हो गया कि राहुल अपनी बहन के साथ इस तरह का रिश्ता रख सकता है, उसकी नज़र मेरी बेटी के लिए कैसी होगी। मेरी बेटी बड़ी बहू वंदना की तरह थी, गोरी चिट्टी रंग। एक दिन मेरी बेटी मुझसे राहुल की शिकायत करने लगी कि मामू बार बार किसी न किसी बहाने परेशान करते हैं। यह सुनकर मैं गुस्से से बाहर हो गया और वंदना से बात करने की बजाय सीधा वंदना के माँ के पास पहुंच गया। वंदना की माँ दरवाजे पे ताला लगा था। जैसे ही पलट लगा तो पड़ोसी मेरे पास चला आया और हॉल में पूछने लगा कि वो मुझे अच्छी तरह जानता है क्योंकि इस वंदना और मेरी शादी हुई थी। बातों बात में उसने मुझे ऐसा बात बता दी है जिसे सुनकर मेरे सर पर आसमान गिरा पड़ा। राहुल और उसकी माँ वंदना के सगे नहीं थे, बल्कि वंदना की माँ ने मरते हुए वंदना को राहुल को माँ की झोली में डाल के चली गई थी।
राहुल की माँ वंदना को पसंद नहीं करती थी और फिर एक दिन मेरी शादी करवा दी। मैं शादी के इतने सालों बाद इतने बड़े सच से पूरी तरह अनजान था कि वंदना और राहुल भाई बहन नहीं थे और वो अब तो पूरी तरह यकीन था हो गया था। दोनों बीच यकीनन गलत रिश्ता था। मैं उल्टे कदमों लौट कर आया। वंदना पर नज़र पड़ते ही मैंने उसके चेहरे पर एक जोरदार थप्पड़ मारा। मैं जान गया था कि वंदना मेरी पीठ पीछे पर खंजर घोंप रही है। वो मेरे पैसों से मेरी ही घर में अपने यार के साथ ऐश कर रही थी। अब मुझे सबूत की कोई ज़रूरत नहीं थी, इसलिए मैं वंदना को कह दिया कि अगर वो अब इस घर में छोड़कर जाना चाहती हो तो जा सकती है, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। मेरे बच्चे इतने बड़े हो चुके थे कि वो अपने माँ बाप को सुनने का फैसला कर सकते थे। वंदना का अंदाज़ा भी नहीं था कि उसका सच मुझ पर शिकार हो जाएगा, क्योंकि ये बात बहुत ही कम लोग जानते थे कि वह और राहुल भाई बहन नहीं थे। मैं बहुत परेशान था। वंदना के पास कोई ठिकाना नहीं था। मुझे छोड़कर जाती तो राहुल का निकम्मा और आवारा इंसान था। वो हर समय मेरे ही घर में पड़ा रहता था। बच्चे भी वंदना से अलग हो चुके थे, क्योंकि मैं उन्हें अपनी माँ का किरदार बहुत अच्छी तरह से समझ आने लगा था। वंदना को जब अच्छी तरह से अंदाज़ा हो गया कि मैं अपने घर में नहीं रखना चाहता, तो उसने मेरे आगे हाथ जोड़कर अपनी गलतियों को माफ़ी मांगने लगी और मेरे बच्चों की माँ थी वो, और मेरे दिल में उसके लिए कहीं ना कहीं नरमी अब भी बाकी थी, इसलिए मैंने उसको घर से नहीं निकाला था। बात के लिए कह दिया कि राहुल को अब हमारे घर में कदम नहीं रखने देगी। कुछ दिन बहुत सुकून से गुजरे और राहुल ने हमारे घर में कदम नहीं रखा। वंदना भी अच्छे से भर बिजी हो गई थी। मुझे लगा कि अब मेरी ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी, लेकिन मेरी फिर ज़िंदगी में वो रात आई जब दुकान से देर से घर लौटा और चुपचाप मैं घर में चला गया कि कहीं मेरी आवाज़ से हमारे बच्चों की आंख ना खुल जाए। लेकिन हमारे कमरे से आवाज़ दरवाजे पर पहुंचा। वहाँ जो मंजर देखने को मिला उसे देखकर मुझ पर आसमान गिर पड़ा। मेरी पत्नी मेरे कमरे में मेरे सौतेले बाप के साथ जिस हाल में मौजूद थी उसे लफ्ज़ों को बताना नामुमकिन था। वह दोनों ज़माने में बेखबर एक दूसरे के साथ जिस तरह बिस्तर पर मौजूद थे, मुझे मेरे सर पर आसमान गिरता हुआ महसूस हुआ। अचानक उस वंदना की नज़र मुझ पर पड़ी और वह डर सी गई थी, वह बौखला गई थी, पूरी तरह घबरा गई थी। उसने खुद को तुरंत ही चादर में छुपा लिया। मैं हैरान परेशान था। मैं अपनी जगह खड़ा था। मेरी पत्नी अपने वजूद को मुझसे छुपा रही थी। मेरे सौतेले बाप पर अपना सब कुछ कुर्बान कर चुकी थी, जबकि मैं उसका पति था। और मैं गुस्से में कमरे में अंदर उसके बाप की तरह पूरी मारने लगा। वंदना को बहुत मुश्किल से मैंने बहुत रोका, वरना मैं शायद अपने बाप की जान भी ले लेता। मैं रोते हुए कहने लगी कि ये उससे ये सब मजबूरी में किया। कहने लगी कि शादी से पहले राहुल के कई बार उससे ज़्यादा का निशाना बनाया, लेकिन उसकी माँ ने इस बात को ज़माने में छुपा लिया और मेरे बेटे को बचाने के लिए फ़ौरन वंदना की शादी करवा दी। राहुल की वंदना खूबसूरत जिस्म को मज़े लग चुके थे और उसके लिए वंदना को छोड़ना मुमकिन था, इसलिए वो हमारे घर आने लगा और वंदना को ब्लैकमेल करने का इस्तेमाल करने लगा। शुरू शुरू में वंदना ने इस बात को मुझसे छुपा लिया, लेकिन समय गुजरने लगा और साथ में राहुल के आते ही रहने से मुझे शक के दायरे में घेर लिया था और मुझसे बात छुप ना जाए। वंदना कई बार राहुल को समझाने की कोशिश की लगा, लेकिन वो हमेशा ये कहकर वंदना को ब्लैकमेल करता कि अगर वो वंदना से कुछ ना किया तो वह मुझे शादी से पूरी बात बता देगा। इसी डर की वजह से वंदना चुप्पी कर ली थी, राहुल के साथ देती रही ताकि हमारा घर ना टूटे। मैं हर गुजरते दिन के साथ उससे दूर होता चला गया और वो क्योंकि वो मुझे नहीं खो सकती थी, लगता था कि वो मुझे धोखा दे रही, जबकि वह राहुल के साथ देने के लिए बहुत ही मजबूर हो चुकी थी। जिस तरह मैंने इतना साल काटा उसी तरह उसने बहुत तकलीफ से यह साल गुजारे। जब मैंने उसे बताया कि मैं जान गया हूँ कि वो राहुल के भाई बहन नहीं है और ये दोनों बीच गलत रिश्ते मुझसे मालूम हो चुका है, तो वो वंदना को सुकून से महसूस हुआ कि अब छुपाने के लिए कुछ नहीं बचा और उसे आसानी से राहुल से जान छुट जाएगी। लेकिन वंदना और राहुल के बीच का सबसे ज़्यादा फ़ायदा मेरे सौतेले बाप ने उठाया। शादी के कुछ महीनों बाद उसे पता चल गया कि मेरे पीछे वंदना और राहुल कमरे में क्या करते थे। मेरे सौतेले बाप ने वंदना को ब्लैकमेल किया कि वंदना ने उसका साथ नहीं दिया तो वो राहुल और वंदना के बारे में सब कुछ बता देगा। एक पाप को छुपाने के लिए वंदना दूसरे पाप करने लगी और वह राहुल के साथ मेरे सौतेले बाप से भी गलत रिश्ता कायम रखा। ये सब देखकर बेचारी बहुत परेशान थी, लेकिन वो क्या कर सकती थी। इतने सालों बाद सिर्फ राहुल का जुल्म ही नहीं बल्कि मेरे बाप का भी जुल्म बर्दाश्त कर रही थी और मैं कसूरवार समझता आया कि वो रोते रोते हुए आ रही थी। मैं बचपन में ही माँ बाप मर गए थे तो वो सब इसी तरह ज़माने में ठोकरें खा रही थी। राहुल और मेरे बाप अपनी ख्वाहिश पूरी करने के लिए उसे तकलीफ दिया था। उन दोनों ने इस बात का एहसास नहीं था कि पहले अपने सौतेले बाप को सिर्फ हमदर्दी के लिए घर में जगह दे रखी, वरना मेरी माँ के मौत के बाद मेरा सौतेले बाप से कोई रिश्ता बाकी नहीं बचा था। लेकिन शायद यही मेरी गलती थी कि मैं भूल गया था कि वो कई सालों के बाद अकेले ज़िंदगी बिता रहे थे। मेरी पत्नी के लिए उसके लिए जज्बात पैदा हो सकते हैं। मैंने रात को अंधेरे में अपनी सौतेले बाप को हाथ पकड़कर घर से बाहर निकाल दिया। भगवान की कृपा थी कि सारी हकीकत मेरे सामने आ गई थी। वंदना नहीं समझाती कि वंदना ने मुझे धोखा देकर राहुल के साथ रिश्ता कायम रखिया। वंदना मेरे कदमों पे गिर गई, बहुत ज़्यादा रो रही थी क्योंकि उसे इन सब चीज़ों की बहुत फिक्र थी। वो मुझे छोड़कर नहीं जाना चाहती थी और आज तक अपने बच्चों के लिए दूर थी क्योंकि वो यह डर था कि कहीं उसका सच उनके बच्चों के सामने ना आ जाए। और मेरे वंदना से गले लगाकर माफ़ कर दिया क्योंकि मेरे बच्चों को अपनी माँ की ज़रूरत थी। लेकिन वह रात मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी खतरनाक रात रही होगी। मुझे इन सब चीज़ों से बहुत डर लग रहा था।
लेकिन मैं कभी निकल नहीं पाई। जिस रात मैंने वंदना को अपने सौतेले बाप के साथ देखा, मैं आदमी हूँ और ये बात मेरे अंदर आप बोझ की तरह, मैंने अपनी बीवी को अपने ही घर में सुरक्षित नहीं रख पाया। मैंने उस दुनिया की भर को ऐश आराम दे डाली, लेकिन उसकी देख रेख न कर सका। मेरी ये कहानी बताना मेरे लिए बहुत ही मुश्किल था, लेकिन कहानी उसे बताने का मकसद सिर्फ इतना ही था कि आप सतर्क रहें। तो दोस्तों, आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में सबसे पहले पहुंचे, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो आप लोगों तक लाती रहती हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Okay bye, take care.